एक बुलबुले की तरह छोटा सा जीवन है, आज जन्म हुआ है, मृत्यू कभी भी आ सकती है, जब ये तई है, कोई भी यहां पर्मनेंट नहीं रहेगा, तो फिर किस कॉन्फिडन्स में हम बेखबर, मूर्चित जीवन जी रहे हैं, हर एक दिन हर कोई मर रहा है, उसे देख उसी और बात से डराया या जगाया भी नहीं जा सकता, मृत्यू का भी अगर किसी पर असर नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है, अभी चक्र और लंबा चलने वाला है, हमें ये मानकर और हजम करके चलना होगा कि हम एक बहुती आम मनुश्य है, इसलिए हमें कोई प्रति प्रति बोद देगा और नहीं मोटिवेट करेगा, ये हमारी अपनी खुद की यात्रा है, अगर हमने एक भी कदम नहीं उठाया, तो इसमें हमारा नुकसान है, हमारे संसार चक्र बढ़ेंगे, हमारे जन्म मरन होंगे, हम मूल हार जाएंगे, ब्यास तो मिला नहीं, मूल भी हाथ से चला जाएगा, इसलिए जब भी मोका मिले, ग्रहस्ती में रहते हुए, ध्यान से चीजों को देखे, उनकी नश्वरता को समझे, सोचे, विचारे, प्रशन करे, क्या, क्यों, कैसे, जब किसी जानवर को दुख पाते हुए, देखे, तो चिंतन करे, आज इसको दुख मिल रहा है, पर मैं ऐसा कुछ भी कर्म नहीं करूंगा, जिससे मुझे जानवर बनकर इस तरह दुख उठाना पड़े, फिर खोच करे, कोई जानवर क्यों बनता है, कैसे बनता है, किस कारण से बनता है, जानने के बाद उन कारणों से अपने आपको दूर कर ले, इ जान से देखे और समझे क्यों ऐसा होता है, एक के पांच इंद्रिया है और एक के चार, एक के तीन तो इस तरह की बनता क्यों होती है, किस कारण से होती है, किन कर्मों से होती है, कर्मों की गहराई में जाएं और अच्छे से समझे इसके मूल कारण को, तो इस तरह से हर बा के मूल में चली जाएंगे वीडियो पसंद आया तो लाइक शेर सब्सक्राइब करें